लिम्रा न्यूज हम दिखाते हैं सच देश प्रदेश की सची खबरों के लिए देखते रहिए लिम्रा न्यूज पॉलिसी को आप कन्वर्ट कर दियों उसको और उसका खेमियजा हम देख रहे हैं कि कभी ऐसा नहीं हुआ कि देश के इंबसिडर्स को कंट्रीज बुला कर करें कि आप ने खलत का डिमार्स दे रहे हैं कि आप माफी चाहिए आप माफी चाहिए हमारे देश के जो नागरिक इन गल्फ कंट्रीज में रहते हैं वो 34 लाग 20 खरीब रहते हैं UAE में एड और सारी UAE में खुझ 24 लाग 20 खर साओधी एरेबिया में 25 लाग यूनिटट स्टेट्स में 12 लाग 80 खर कुईट में 10 लाग 29 खर उमान में 7 लाग गतर में 7.5 लाग नेपल में 5 लाग यूनिटट खिंगडम में 6.5 लाग 2.5 लाग 10 लाग और जितने top 10 NRI destination है उसमें 6 के 6 ये गल्फ कंट्रीज में है अगर ये गल्फ कंट्रीज में इंडियन्स के खिलाफ होस्टिलिटी बढ़ जाएगी तो क्या होगा अगर ये लोग होस्टिलिटी शुरू कर देंगे और हेट वाइलेंस महाँ पर शुरू हो जाएगी इंडियन्स के उपर तो कौन जिम्मेदार है पदान मंत्री जी बताइए और देश को 55% रिमिटन्स यही कंट्रीज से आता है जिसका मैंने भी नाम लिया क्या कर रहे है कौन सी फॉर्ण पॉलिशी एपदान मंत्री जी आपकी 56 की सीना की फॉर्ण पॉलिशी आपने देश की फॉर्ण पॉलिशी को बर्बाद कर दिया जो डुमेस्टिक हेट पॉलिटिक से वो फॉर्ण पॉलिशी को आप कनवर्ट कर दियो उसको और उसका खेमियजा हम देख रहे हैं कि कभी ऐसा नहीं हुआ कि देश के इंबसिडर्स को कंट्रीज बुला कर कह रहे हैं कि आपने गलत का डिमार्ज दे रहे हैं कि आप माफी चाहिए आप माफी चाहिए इरान के फॉर्ण मिनिस्टर आएंदा अफ़ते आने वाले इरान हमारे देश के इंबसिडर को बुला कर बोलता है कि आपने प्रॉफिट मुम्म्म्म्स की इंसल्ट की है माफी चाहिए वाइस प्रेसिडेंट खतर में है मौन की खतर मौजूदगी में इंबसिडर को बुला कर कहा जाता है इतनी बड़ी बेज़दी भारत की कौन सी फॉर्ण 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 पॉलिसी है मैं फॉर्ण मिनिस्टर से पूछना चाह रहा हूँ इंडिया इंटर्न मैटर्स इंटर्न मैटर्स बताईए हमारा जेश का अंदर्नी मामला अंदर्नी मामला आप सब जगा बोलते हैं जैशंकर साब